हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। मैं अपने होटल से आ जाता हूँ बाहर और सामने ही ये मेरी दोस्तों टैक्सी खड़ी होती है और मैं ही अपनी टैक्सी के अंदर बैठ के मैं निकल जाता हूँ Dubai Mall से। तो दोस्तों मैं अपने होटल से Dubai Mall का तकरीबन मैं 1800-1900 रुपये देता हूँ इंडियन करेंसी में। और दोस्तों ये नज़ारे, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें देखता हुआ मैं थोड़ी ही देर में पहुँच जाता हूँ Dubai Mall. तो दोस्तों ये Dubai Mall बहुत ही ज़्यादा बड़ा है और मैं उसके अंदर मैं चला जाता हूँ नीचे पार्किंग करने और पार्किंग में से दोस्तों मैं चला जाता हूँ ऊपर। तो दोस्तों आप देख सकते हो अंदर का नज़ारा बहुत ही शानदार है। ये जो रास्ता जाता है वो Dubai ice rink, aquarium, fountain, water park, under zoo, जो अंडर वाटर जू है उसके लिए जाता है। दोस्तों बहुत ही कमाल की सब चीज़। अब हम आ गए हैं आर्टिफिशियल फाउंटेन को देखने। वो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लोगों की भीड़ रहती है इसको देखने के लिए। दोस्तों उसको करते क्या है कि पानी से मोटर को ऊपर ले जाते हैं और ऊपर से पानी को इस तरह डालते हैं और इस तरह का एक साउंड क्रिएट करते हैं दोस्तों, जैसे कि आपको लगे कि ये एकदम रियल है। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा एकदम भीड़ लगाई लगी हुई होती है और दोस्तों ये देखने में भी एकदम बहुत ही ज़्यादा रियल लगता है और इस तरह से उसको एफर्ट्स और इफेक्ट दी जाती है जिससे आपको एकदम ओरिजिनल लगे। दोस्तों ये बहुत ही कमाल का फाउंटेन है। जो आर्टिफिशियल फाउंटेन है ये ग्राउंड फ्लोर पे दो हैं दोस्तों और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा एंगेजमेंट रहता है, लोगों का आना जाना रहता है, क्योंकि ये जो फाउंटेन है वो है ही इतना बढ़िया कि लोगों यहाँ पे देखते ही रह जाते हैं। यहाँ से इसका व्यू देखिए दोस्तों, कितना ही प्यारा व्यू है। मैं कंप्लीटली 360 डिग्री में इसका व्यू आपको दिखाता हूँ। हम यहाँ से आए थे और दोस्तों ये ये एक रास्ता जाता है और यहाँ से एक और रास्ता जाता है दुबई फाउंटेन और एक्वेरियम के पास, जो शाम को सात बजे बहुत ही अच्छा दुबई फाउंटेन का शो होता है। दोस्तों आपने कई बार टीवी में भी देखा होगा। आसपास के नज़रिए में देखता हुआ दोस्तों लग ही नहीं रहा कि शाम नाइट हो चुकी है और आसपास का व्यू देखते मैं आगे बढ़ता हूँ। हम चलते चलते मॉल के एकदम सेंटर में आ जाते हैं। दोस्तों हम मॉल के फिफ्थ फ्लोर पे खड़े हैं और आप दोस्तों नज़ारे भी देख सकते हो, बहुत ही कितने अच्छा नज़ारा है। ये मॉल का सेंटर पॉइंट है। यहाँ पे कम्प्लीटली दोस्तों 360 डिग्री व्यू में बहुत देखने को मज़ा आ जाता है। दोस्तों यहाँ से हम आए थे और हमको अगर जाना है एक्वेरियम के पास तो दोस्तों हमें यहाँ से जाना होगा एक्वेरियम के पास। और ये दोस्तों सीधा मॉल के पास सीधा रास्ता निकलता है और ये वाला रास्ता जो दोस्तों ये निकलता है फाउंटेन देखने के लिए। अब हम आगे आ जाते हैं एक्वेरियम देखने के लिए। दोस्तों ये बहुत ही बड़ा एक्वेरियम है, ये वर्ल्ड का फर्स्ट नंबर का एक्वेरियम है, इतना बड़ा।
इसकी जो एंट्री फीस है दोस्तों one three zero one thirty दिराम है। ये दोस्तों इसका एंट्री पॉइंट है। अगर आपको इसको अंदर जाना है तो 130 दिराम देने पड़ेंगे। अगर आपको बाहर से भी देखना है तो दोस्तों ये इसका लुक है जिसको आप बाहर से भी देख सकते हो कि उस एक्वेरियम के अंदर क्या क्या है। ओरिजिनल सर फीस है इसके अंदर। और दोस्तों यहाँ पे आपको कोई भी सामान लेना हो स्पोर्ट का या पहन के अंदर जाने का, वो सभी यहाँ पे ही मिल जाएगा। अब हम एक फ्लोर ऊपर आ जाते हैं दोस्तों आपको एक नई चीज़ दिखाने के लिए। वो एक नई चीज़ ये है कि दोस्तों ये जो स्क्रीन है ये दुनिया की सबसे बड़ी स्क्रीन है दोस्तों। इसके अंदर 1.7 बिलियन पिक्सल हैं और ये गिनीज जो बुक है उसमें भी इसका रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। और ये दुनिया की सबसे बड़ी स्क्रीन है, दुनिया का सबसे बड़ा एक्वेरियम भी यहाँ पे और दोस्तों दुनिया का सबसे बड़ा मॉल भी यही है। मतलब ये स्क्रीन इतनी बड़ी है, मतलब क्या ही कहे। और दोस्तों ये है एक एरोप्लेन का सिमुलेटर जिसमें आप बैठ के आपको तकरीबन ऐसा ही फील होगा जैसे आप खुद एक एरोप्लेन चला रहे हो। इसका भी अराउंड 80 दराम इसका टिकट है और ये बहुत ही ज़्यादा एक अच्छी एक्टिविटी है एंजॉय करने के लिए। अब हमको दोस्तों भूख लग जाता है और मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा वेराइटीज़ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। हर एक बड़ी ब्रांड का यहाँ पे कॉर्नर है, यहाँ पे शॉप है के लिए। यहाँ पर हर एक बड़ी ब्रांड का फूड कॉर्नर यहाँ पे आपको देखने को मिला। दोस्तों यहाँ पे मैंने KFC हो गया, मैकडोनाल्ड हो गया, कोई भी बड़ी ब्रांड हो गया, यहाँ पे खुद का दुबई के भी जो ब्रांड्स होती हैं बड़ी बड़ी, उनके बर्गर्स जो 10 दिरहम में मिलते हैं वो सभी का दोस्तों मतलब बहुत ही यहाँ पे बड़ी लंबी लाइन लगती है। अभी दोस्तों ये जो लाइन देख रहे हो, यहाँ पे जो टोकन नंबर चल, चल रहा है आप स्क्रीन में देख सकते हो 516 नंबर का अभी टोकन चल रहा है। मतलब आप दोस्तों देख सकते हो कितनी बड़ी लाइन है। तो यहाँ पे हम हल्का फुल्का नाश्ता करके दोस्तों मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ और मैं यहाँ पे आ जाता हूँ जहाँ पे छोटों बच्चों का एक स्पोर्ट जैसा सेशन है। यहाँ पे तकरीबन 20 दिरहम में दोस्तों आप यहाँ पे इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे आपके जो भी बच्चे होंगे यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे ये घूम सकते हैं और बहुत ही अच्छा यहाँ पे ये जो व्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। और यहाँ पे आपको ये गुच्ची का शोरूम भी देखने को मिल जाएगा। अब हम आ जाते हैं मोबाइल एसेसरी वाले डिपार्टमेंट में। दोस्तों यहाँ पे हर एक बड़ी ब्रांड की यहाँ पे शॉप आपको देखने को मिल जाएगी, चाहे सैमसंग हो, वीवो हो या एप्पल हो। इस तरह से यहाँ पे आपको कोई भी एसेसरी चाहिए तो देखने को मिल सकती है।
अब हम यहाँ पे आ जाते हैं जहाँ पे पूरी दुबई का जो नक्शा होता है उसको एकदम उल्टा करके दिखाया गया है। यहाँ पे भी बहुत ही ज़्यादा इंगेजमेंट वाला पॉइंट है दोस्तों, और यहाँ का व्यू भी एकदम बहुत ही अलग, मतलब थ्री डी व्यू जैसा आपको देखने को मिल रहा होगा। और यहाँ पे अगर आप अपने बच्चों के साथ आए हैं तो दोस्तों यहाँ पे आना आपका बनता ही है, क्योंकि अब मैं थोड़ी देर में आपको अंदर ले जाऊँगा तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि ये पॉइंट अपने आप को क्या कहना चाहता है। तो चलते हैं अब इसके अंदर। तो दो, दोस्तों यहाँ पे छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी जो भी कोई भी थ्री डी गेम होती है, कोई भी बच्चों के खेलने लायक कोई भी चीज़ होती है, यहाँ पे सभी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। आप दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे बच्चे किस तरह से इंजॉय कर रहे हैं, और यहाँ पे छोटी छोटी शॉप्स भी हैं जहाँ से आप टॉयज भी खरीद सकते हो बहुत ही अच्छे लेवल के। और साथ में अगर, अगर आप, आप चलोगे आगे तो यहाँ पे बच्चे भी देखने को मिल जाएंगे जो रिंग पे कूद रहे होंगे, और उसको साथ के ही एक अड़के जो एक सीढ़ी है जो ऊपर को जाती है, हम वहां पे भी चलेंगे। तो दोस्तों हम जैसे आप देख सकते हो यहाँ का नज़ारा कितना शानदार है और बच्चे यहाँ पे कितने ज़्यादा यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि एंजॉय कर रहे हैं। अब हम ऊपर आ जाते हैं दोस्तों, देखो ये बुर्ज खलीफा उसको भी उल्टा करके दिखाया गया क्योंकि यहाँ की थीम ही कुछ ऐसी है कि पूरी दुबई को यहाँ पे ऐसे इस तरह से दिखाया गया है। अब हम आगे आगे आ जाते हैं दोस्तों, यहाँ पे भी एक इंटरेक्शन पॉइंट है, बट यहाँ पे अब आज भीड़ थोड़ी कम है। यहाँ पे भी ये एक गेम जोन है, यहाँ पे भी अलग अलग थ्रिलर जो होती है गेम्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। अब हम दोस्तों मॉल के सेंटर में आ जाते हैं और फिर से हमने बहुत ही एक अच्छा व्यू लिया है जो कैप्चर किया है। आप दोस्तों देख सकते हो कितना शानदार यहाँ पे व्यू आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पे जो भी सिटिंग एरिया है बैठने की, और सामने जो कैफे यहाँ पे कैसे किस तरह से मैनेज किया हुआ है, एकदम शांति से लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। हमें ऐसा लगता है जैसे कि हम दुबई के अंदर चाहे लंदन, यूके, यूएस, कैलिफोर्निया आ गए हैं, और बहुत अच्छे तरह से यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि कितना बहुत ज़्यादा मैनेज किया हुआ है। और दोस्तों ये है ये जो हवा में एक सीढ़ी को लटकाया गया और उसके ऊपर लाइटिंग की हुई है। दोस्तों ये व्यू भी बहुत ही अच्छा है देखने को, अगर आपको देखने को मिलेगा तो बहुत ही अच्छा है। और रात में अलग-अलग तरह की लाइट भी होती है और सामने बुर्ज खलीफा भी आपको देखने को मिल रहा होगा। अब हम थोड़ी देर के बाद बाहर आ जाते हैं क्योंकि अभी फाउंटेन स्टार्ट होने वाला था और दोस्तों रात भी थोड़ी हो चुकी थी। तो दोस्तों यहाँ पे भी बहुत ही ज़्यादा भीड़ लगती है। और दोस्तों यहाँ पे मेरे ऊपर ही यहाँ पे एप्पल स्टोर है, तो उसके नीचे ही आपको, आपको आ जाना है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो व्यू होगा वो बहुत ही अच्छा एकदम सेंटर का व्यू आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों हम यहाँ पे थोड़ी देर रुकते हैं, थोड़ा एंजॉय करते हैं, थोड़े पिक्स क्लिक करते हैं और फिर हम यहाँ से निकल जाते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको, ये व्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और आपका कोई भी सजेशन हो वो भी आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, और हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। So thank you guys.